नमस्ते दोस्तों, TECH MECH चैनल में आपका स्वागत है। आज का वीडियो है वेल्डर प्रैक्टिकल के लिए है। वेल्डर ट्रेड आईटीआई, एनसीटीयूटी या कॉम्पिटिटिव एग्जाम में कोर्स कंप्लीट होने के बाद किस तरह से जॉब पूछे जाते हैं, तो इसके अलग-अलग वीडियो में बनाया है। आप एंड तक देखिए, आपको पूरा आइडिया आ जाएगा किस टाइप के प्रैक्टिकल एग्ज़ाम हो जा-, होते हैं। ये वेल्डर प्रैक्टिकल है, इसके लिए टाइम आपको एट, एट घंटा टाइम मिलता है। इसमें दो क्वेश्चन रहते हैं, पहला Arc Welding का रहता है, दूसरा ब्रेजिंग का रहता है, सो-, सोल्डरिंग का रहता है या गैस कटिंग का रहता है। तो ये गैस कटिंग के लिए अलग वीडियो है और Arc Welding के लिए अलग वीडियो बनाया है। ये 300 मार्क का एग्ज़ाम होता है। क्वेश्चन नंबर 1 होता है 225 मार्क का। इसमें fabricate the I beam by arc welding as per figure number 1, यह डायग्राम दिया है। इसमें आपको क्या-क्या करने का है, A overhead, B horizontal, C down head and D vertical. इस टाइप को आपको पार्ट बना के दिखाने का है। 8 आपको टाइम मिलेगा इसके लिए, दो जॉब बनाने का है 8 घंटे के लिए। इसमें आपको मटेरियल एमएस मटेरियल मिलेगा, प्लेट मिलती है, साइज से आपको क-, कट करके मिलती है। उसके बाद आपको फाइनल फिनिशिंग आपको करना पड़ता है। बीम का लंबाई है 225 लेने का है और बीम का विड्थ 50 एम एम लेने का है और प्लेट दोनों साइड में प्लेट आपको वेल्डिंग करने का है 50 बाय सिक्स एम एम का और लंबाई 225 एम एम का, ऊपर के साइड में और नीचे से साइड में। और अंदर का जो प्लेट है उसका विड्थ है 75 मिलीमीटर और थिकनेस है 10 एम एम और लंबाई है 225 एम एम। तो ऐसे तीन पार्ट आपको मिलेंगे, वो आपको ज्वाइन करके दिखाने का है। इसमें आपको A overhead, overhead, B horizontal, C downward and D vertical, इस टाइप के वेल्डिंग आपको परफेक्ट ज्वाइन करके दिखाने का है एज पर मेजरमेंट। तो इसके लिए आपको accuracy plus minus one M M दिया है, वन एम एम कम ज़्यादा चलेगा। तो इस टाइप के अलग-अलग वीडियो मैं आपको आपके लिए बना रहा है, आप देखते रहिए वेल्डर के लिए किस टाइप के अलग-अलग जॉब बनाए जाते हैं। आईटीआई, अप्रेंटिस, कंपनी या अलग-अलग इंटरव्यू में गवर्नमेंट का जॉब अगर आपको चाहिए तो इस टाइप के जॉब आपको आना चाहिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कीजिए और कमेंट कीजिए। Thank you.